नमस्कार दोस्तों मेरे ना मैं काश और आप देखरें टेक्निकल राम जी और आज की एपिसोड में मैं आपसे बात करने यालाँ सार वैल्यू के महरे में जी हैं स्पेसिफिक एब्जॉप्शन रेट इसका फुल फॉर्म होता है और यह क्या होता है किस तरह से आपकी बॉडि इसको नुक्सान पहुंजा सकता है और कितना साय वैल्यू का फोन आप लोगो लेना चाहिए फोन लेने से पहले आपको जनकार जरूर जरूर नो चाहिए तो ब पर नीए था हमारे संग और इस वीडियो को संग तो चलिए बिना खिस दिर को शूर करते हैं लैत्स टार्ट वीडियो टेक्निकल रामजी को सब्सक्राइब करें और इस घंटी को दबाना बिल्कुल भी ना भूले मेरे लेटेस्ट टेक्निकल वीडियो को सबसी पहले एक ऐसा electromagnetic power है जो निकलता है सीधा mobile handset से and towers है तो अगर आपने robot 2.0 देखा होगा तो वह अच्छी से समझाया सार का मतलब क्या होता है लेकिन अगर आपने नहीं देखा है तो वह movies को जाकर देख लीजी यही सबसे बड़ा important यही पार्ट है इसी जिसके जो है movie को बनाया किया ह तो जरूर से जरूर इस movie को देखिएगा पूरा concept आपको समझ बहाँ जाएगा लेकिन अगर आपने वीडियो को शुरू कर दिया है तो प्लीज इस वीडियो को देखती हो चाहिए और इस movie को भी देखिएगा इस वीडियो के बाद तो मैं आपको यह बताना चाहता हूँ ह हमारा human body जो है SAR value को बहुत ही ज्यादा एब्सॉफ करता है जो mobile handset and tower से निकलते हैं और SAR value तो दोस्तों मैं आपको यह बताना चाहता हूँ गवर्मेंट जो है हमारी इंडिया का इंटर मिनिस्टिल कमिटी ने सार वैल्यू को लिमिट दिया था तो वाट पर केजी सभी mobile handset के लिए लेकिन जब बाद में पता चला के health issues काफी ज्यादा बढ़ रही है तो वाट पर केजी के लिए SAR लबसार रेट जा इंडिया में त 1.6 और 1.6 से नीचे 1.6 खत्रा नहीं है लेकिन 2 खत्रा है इसलिए बहुत सारे ऐसे कंपनी जो 1.6 के नीचे 1.6 सार रेटिंग दिया तो जो भी फोन अगर आप लेने जा रहे फ्यूचर में या बाद में लेने जा रहे आप उस कंपनी के बारे में डाइरिक्ट अप जो हमारा सैमसिंग हमारा लवेबल सामसंग जो एक 0.560 कर जासे करकी वह सार रेटिंग दिता है उकशा रेटिंग जो है बहुत ही कम जाता है जी हाँ शार वैल्यूस फोन के बहुत ही कम होते इसलिए वह ज्यादा आपको लाइब मी या फिर आपको प्रॉब्लम नहीं करत तो इन सब का जो सार रेल्यू होता है, वो 1.6 से नीचे होता है, लेकिन करीब करीब 1.6 को टश करता है, जासे की 1.5 औ 1.56, तो अगर आप ये सब कंपनी के फोन को इस्तमाल करते हैं, तो मैं आपको मना नहीं करता हूं, आप इस्तमाल करिए, पिलकुल भी कोई गल्थी निए इस्तिमाल करने में क्योंकि यह एक लिमिट से कम है लेकिन मैं आपको यह बता दिना चाहता हूँ कि कैसे आपको इन सब फोन्स को क्यारी करना चाहिए पहली बात तो सबसे बड़े गलती आप यह करते हैं कि फोन्स को आप अपने शर्ट्र के पॉकिट में रखते हैं मैंने बहुत सारे लोगों को राचलते हैं लूज मैं लोगोने देखा है कि ini अटिशर्ट के पॉकिट में बट करिये mind वह विलकुल भी यह मैं भी तो भी हमारा घ॥ी कि असको निकल के आप फैंन के तो उसे बैग में करीए आप उसमें वाइबरेशन मोड लगा दीजे कि आपको फोन है तो पता चले वैग तभी वाइबरेट होता है वरना रिंग टोन में वाइबरेट नहीं होता है बैग पता नहीं चलता है क्योंकि फोन आपका जितना दूर रहेगा अच्छा आपके सार वैलु बहुत नुकसान पहुझा सकता है सामसंग भी रात को नुकसान पहुचा सकता है और मैं चाइनिस कंपनी के मॉइल्स के बार में बूल ना हूँ तो अगर आपको पुरा लगा हूँ तो माफ करिये लिकिन जो सच चाहिए वो आपको बताना बहुत जरूरी है और आपको जानना भी बहुत जरूरी है तो चलिए मिलते ही आपसे अगले वीडियो में थैंक आप दताना जाता हूँ कि वीडियो अभी रेगलर वीडियो नहीं है तो उसके लिए माफिर जाता हूँ कुछ परसन प्रॉब्रम्स चलिए है तो थैंक यू एंड बाई बाई